Hello friends, good evening. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और अभी टाइम हो रहा है शाम का साढ़े पाँच और मैं अभी बस जस्ट बैठी हूँ चाय पी करके। तो मैंने सोचा चलो अब अभी से अपना व्लॉग स्टार्ट कर देती हूँ। आज का व्लॉग मैं शाम से स्टार्ट कर रही हूँ। और बस आ, कैसा लग रहा है आज आपका, कैसा लग रहा है आजकल आपको मेरे व्लॉग, ज़रूर बताइएगा। और अभी पीहू सो के उठी है तो मैं बस जा रही हूँ पीहू के लिए कुछ नाश्ता बनाने, मतलब शाम का स्नैक्स बनाने। और मैं उस दिन रागी लेकर के आई थी, जब मैं सामान लेकर के आई थी जी मार्ट से, तो मैंने आपको दिखाया था। तो बस मैं जा रही हूँ आज रागी का पैनकेक बनाने के लिए पीहू के लिए। तो चलिए चलते हैं किचन में और देखते हैं कि मैं कैसे बनाती हूँ और ये रागी की रेसिपी। पहले मैं बनाती थी जब पीहू बहुत छोटी थी तब मैं इसको बना के देती थी, मगर इधर मैं बहुत दिनों के बाद रागी लेके आई हूँ। रागी बहुत अच्छा होता है बच्चों के लिए, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है। ये आयरन का बहुत अच्छा सोर्स है, तो अगर आपके बच्चों को आयरन की कमी है या आप और अच्छा आयरन देना चाहते हैं तो आप बच्चों को रागी ज़रूर खिलाइएगा। रागी सब जगह शायद अवेलेबल नहीं होती है, लेकिन अब मिल जाती है, पहले नहीं मिलती थी। ये मुंबई मतलब महाराष्ट्र का बहुत अच्छा मतलब बच्चों को देने के लिए सोर्स है, देते हैं लोग। महाराष्ट्र में मैंने बहुत देखा है, मतलब मुंबई में मैंने बहुत ज़्यादा देखा है रागी। पहले तो मैं नहीं जानती थी, मतलब पर्सनली मैं ज़्यादा नहीं जानती थी रागी के बारे में, लेकिन अभी जब से मैं यहाँ मुंबई में आई हूँ कुछ सालों से, तो मुझे पता चला कि रागी बहुत अच्छा होता है बच्चों के लिए। तो आप लोग भी अपने बच्चों के फूड में मतलब रागी जो है वो ज़रूर इन्वॉल्व करें। किसी भी फॉर्म में दे सकते हैं आप, नमकीन बना सकते हैं या मीठा बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं जल्दी से किचन में और देखते हैं कि मैं आज रागी का क्या बना रही हूँ। चलिए चलते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है रागी का पैकेट और मैं इसमें से थोड़ा सा रागी निकाल ली हूँ और इसमें मैंने थोड़ा सा गेहूं का आटा डाला है और थोड़ी सी सूजी डालूंगी मैं एक चम्मच के आसपास, और मैं इसको दूध से घोल दूंगी। आप चाहें तो आप पानी से भी घोल सकते हैं। मैं इसमें थोड़ी सी चीनी डालूंगी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। आप चाहें तो आप जैगरी यानी कि गुड़ भी डाल सकते हैं। मैं आज इसमें शुगर डाल रही हूँ और इसको मिक्स करके मैं पाँच से दस मिनट के लिए ढक के रख दूँगी, जिससे कि ये थोड़ा सा फूल जाएगा, क्योंकि मैंने इसमें सूजी डाली है तो ये बहुत अच्छा सा बैटर बन जाएगा पैन पैन केक के लिए। तो देखिए अब टाइम हो चुका है और मैंने तवा को गरम कर लिया है। इसमें घी डालूंगी, देसी घी से मैं बना रही हूँ, और एक चम्मच के आसपास मैं उठा के इसमें पैन केक बनाने के लिए डाल दूँगी। मैं आपको एक बात बता दूँ, ये थोड़ा सा क्योंकि शुगर पड़ी है इसमें तो ये थोड़ा सा स्टिकी हो सकता है, तो आप इसको ज़रूर नॉन स्टिक पैन में ही बनाएँ। जैसा कि अभी आप देखेंगे कि ये उठाने में मतलब पलटने में थोड़ा सा फट जाएगा, पर कोई बात नहीं, ये खाने के लिए बहुत हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी है। इसको आप कोई भी सिरप के साथ दे सकते हैं, जैसे कि वो चॉकलेट सिरप होता है या कुछ भी। तो मैं इसको दूंगी पीहू को उसके हनी के साथ। तो चलिए फिर मैं आपको थोड़ी देर में मिलती हूँ।
तो मैंने पीहू को नाश्ता करा दिया है और ये जो मैं प्लांट लेकर के आई थी, मैं इसमें सोच रही हूँ चलो थोड़ी सी लाइट्स लगा देती हूँ। तो ये मेरे पास एक दीपावली की पहले से लाइट रखी है जिसको फेरी लाइट भी बोलते हैं, बट ये है मल्टी कलर में। तो मैं इसको इसमें प्लांट में लगाने के लिए सोच रही हूँ क्योंकि बहुत अच्छा लगता है जब प्लांट्स को आप फेरी लाइट से डेकोरेट करते हैं। तो बस मैंने उसी के लिए इसमें प्लांट के ऊपर नहीं लगा रही हूँ मैं मैं इसमें लपेट रही हूँ इसके प्लांटर पर, और कुछ लाइट्स ऊपर डाल दूंगी जिससे कि देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। तो मैंने इसको लगा दिया है और फिर मैं आपसे मिलती हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे लाइट लगा दी है, पर ये मल्टी कलर की लाइट्स हैं और मुझे लगता है कि इसमें जो वाइट कलर की जो येलो कलर वाली लाइट होती है फेरी लाइट, वो ज़्यादा अच्छी लगती है। तो मैंने ये सोच करके लाइट निकालना शुरू किया और जैसे ही मैं लाइट निकाल रही थी उसका तार टूट गया, मतलब कि बैठे बैठाए मेरा एक काम बन गया, बिगड़ गया मेरा एक काम। तो कोई बात नहीं, ये ऊपर खुल करके बन जाएगा। तो मुझे उसका ये जो छोटी डिब्बी है इसे खोल करके फिर तार जोड़ना होगा, तो वो मैं कर लूँगी बाद में। तो चलिए फिर बैठे बिठाए मेरा काम बिगड़ गया है, मिलती हूँ थोड़ी देर में आपसे।
Welcome back friends, कैसे हैं आप सब। मैं फिर से आपका welcome कर रही हूँ अपने चैनल पे। और बस अभी आपने जैसा कि देखा मैंने लाइट वाइट लगाई है, पीहू को मैंने नाश्ता भी करा दिया है और अब मैं जा रही हूँ डिनर बनाने। आप लोग को पता है कि आ, हमने एक चैलेंज वीडियो किया था, गोलगप्पा चैलेंज, जिसमें कि मैं हार गई थी। तो मेरे हस्बैंड ने मुझसे बोला था कि आपको बनाना है पालक पनीर की सब्ज़ी। तो आज मैं अपनी हारी हुई जो मेरी शर्त थी वो मैं पूरी करने जा रही हूँ, मतलब मैं आज बनाने जा रही हूँ पालक पनीर, जो कि मैं अभी अभी नीचे से पालक ले करके आई हूँ। तो अब मैं जाऊंगी फिर से किचन में। मैं वही बात है, किचन किचन किचन, हमारी जो रूटीन है वो किचन में ही, मतलब दिन जो है हमारा किचन में ही निकल जाता है। शाम हो गई है, मौसम अच्छा हो रहा है, बारिश नहीं हो रही है, काफ़ी अच्छा मौसम है। तो अभी मैं जा रही हूँ किचन में पालक पनीर बनाने के लिए। तो पूरी रेसिपी मैं रिकॉर्ड करूँगी पालक पनीर की, कैसे बना रही हूँ बताइएगा आप लोग। अगर आपके कुछ टिप्स हैं तो वो भी आप मुझे दे सकते हैं, कुछ सजेशन है तो दे सकते हैं। और बस चलिए फिर चलते हैं किचन में, बनाते हैं पालक पनीर। फिर मिलती हूँ आपको थोड़ी देर में।
तो ये है मेरी पालक, जिसको कि मैंने बहुत अच्छे से धुल लिया है, मतलब छः से सात बार मैंने उसको अच्छे से साफ़ किया है। और अब मैंने यहाँ पे टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन को काट करके इसमें ही भगोने में मैं डाल दूँगी और थोड़ा सा पानी डालूँगी और मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए बॉईल कर लूँगी। मतलब कि ब्लांच करना है, पूरी तरह से गलाना नहीं है बस। और इसको मैं ढक करके दो से तीन मिनट पकाऊँगी। मैंने यहाँ पर नमक भी डाल दिया है, अगर पालक में कुछ कीड़े वीड़े हैं तो वो निकल जाएंगे। तो इसको मैं उबाल लूँगी अच्छे से। तो अभी तीन मिनट चार मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं कि हमारी जो पा, पालक है वो अच्छे से उबल गई है। हमें ज़्यादा देर उबालना नहीं है, वरना का वरना पालक का कलर जो है वो ब्लैक हो जाएगा। तो हमको बस हल्का सा ही उबाल करके इसको थोड़ा ठंडा कर लेना है और जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो हमें मिक्सर जार में डाल करके सब कुछ एक साथ पीस लेना है। मैं इस तरह से ही बनाती हूँ पालक पनीर। आप लोग कैसे बनाते हैं, अगर आपकी कोई अच्छी रेसिपी है तो आप मेरे साथ वो भी शेयर कर सकते हैं। अब मैं इसको मिक्सर जार में डाल करके पीस लूँगी, क्योंकि गर्म है, थोड़ा सा केयरफुली हमें काम करना होगा। तो यहाँ मेरी पालक पिस गई है और अब मैं कढ़ाई डालूंगी, कढ़ाई चढ़ाऊंगी और उसमें तेल डालूंगी। मैं रोज़ के कंपैरिजन में आज थोड़ा तेल ज़्यादा डाल रही हूँ। तेज पत्ता डालूंगी। कसूरी मेथी मेरे पास इस समय है नहीं, अगर आपके पास है तो आप ज़रूर डालें। और मैं इसको जीरे से ही छौंकूंगी, तो मैं इसमें जीरा डाल दूँगी। उसके बाद अपना पिसा हुआ जो पेस्ट मैंने पीसा है वो मैं इसमें डाल करके अच्छे से भून लूँगी, जब तक कि उसमें से तेल नहीं छूट जाता। तो हमारा मसाला भुन रहा है। अब मैं इसमें सूखे मसाले डाल दूंगी, जिसमें कि नमक, मिर्च, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा ये सब्जी मसाला, ये सब डाल के फिर मैं इसको अच्छे से भूनूंगी। गरम मसाला मैं बाद में डालूंगी इसमें।
तो जब तक हमारा यहाँ मसाला भुन रहा है, मेरी चटनी भी ख़त्म हो गई है। और मेरी एक सब्सक्राइबर ने मेरे से कहा भी था कि आप मुझे Green चटनी की रेसिपी बताइए, तो मैंने सोचा चलो इसी के साथ ही मैं आपको Green चटनी की रेसिपी भी बता देती हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ हरी धनिए और अमचूर पाउडर की चटनी। अमिया नहीं मिल रही है मुझे, तो आम जो कच्चा आम होता है वो नहीं है मेरे पास, तो मैं अमचूर पाउडर की बनाऊँगी। मैंने हरी धनिया को बहुत अच्छे से धुल लिया है, हरी मिर्च डाल दी है, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिए और मैं डालूंगी इसमें अमचूर पाउडर। साथ ही साथ मैं अपना मसाला भी चलाती रहूँगी, उसे हमें भूलना नहीं है, क्योंकि मेरी कढ़ाई जो है वो बहुत ही हल्की है, लोहे की है, तो मैं इसको बराबर चलाती रहूँगी वरना मेरा मसाला जल जाएगा। तो ये है मेरा अमचूर पाउडर। मैं इसको अपने खट्टा जितना भी आपको खाना है उस हिसाब से आप डाल दीजिए। आपके पास अगर कच्चा आम है तो आप कच्चे आम की चटनी बनाइए, इस समय बहुत अच्छी लगती है। तो बस ये डाल करके मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी, किसमें, अपनी चटनी में। तो चटनी में थोड़ा सा पानी डाल करके मैं मिक्सर में रख डाल रख के उसको पीस लूँगी। और बहुत महीन, जैसा आपको महीन या दरदरा पीसना है वैसे आप पीस लीजिए। मैं एकदम महीन चटनी बनाती हूँ, तो बस मैं इसको अब पीस लूँगी और फिर मैं आपको बना करके चटनी मिलती हूँ। ये देखिए बन ही गई हमारी चटनी और साथ ही साथ हमारा मसाला भी भुन रहा है। तो हमारी चटनी बन गई है, आटा भी मैंने गूँथ के लगा दिया है और मसाला भी ऑलमोस्ट पक ही गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगी और बस अब मैं अपने जब तक पनीर काटूंगी और फिर काटने के बाद मैं इसमें पनीर डाल करके भी भून लूँगी। देखिए मसाला काफ़ी अच्छा भुन गया है। तो चलिए मेरा ब्रेक मतलब जो डिनर है वो बन चुका है और फिर मैं डिनर करके आपसे मिलती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय। कैसा बना है खाना?
भाई बहुत बढ़िया बना है पनीर, लेकिन मैं आपको एक दूसरे तरीके से मैं आपको अगली बार बना के आपको पालक पनीर मैं आपको बना के खिलाऊंगा। आपको पालक पनीर को देखने का नज़रिया, सोचने का नज़रिया बदल जाएगा। आपको पालक पनीर बना के खिलाता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में।
चलिए ठीक है, thank you.
या।
तो फ्रेंड्स अभी हम लोगों का डिनर हो चुका है। जैसा कि आपने देखा मैंने आज पालक पनीर बनाई थी, तो ठीक ठाक बन गई थी, मेरे हस्बैंड को अच्छी लगी, मगर वो बोल रहे हैं कि नेक्स्ट टाइम वो बना के आपको पालक पनीर की रेसिपी दिखाएंगे। तो चलिए देखते हैं वो कैसी बनाते हैं। नेक्स्ट टाइम उनकी भी रेसिपी मैं ज़रूर रिकॉर्ड करूँगी। और अभी बस मैं बैठी हूँ और पीहू अपने डैडी के पास बैठी है, कुछ पेपर में कलर वलर कर रही है और बस इतना ही है। अब मैं जा रही हूँ अपने फेस का night time skin care routine करने, तो मैंने सोचा चलो आपके साथ वो भी मैं शेयर कर देती हूँ, क्योंकि मेरी एक सब्सक्राइबर ने मेरे को बोला था और मैंने चटनी की रेसिपी भी शेयर कर दी है। तो अगर आप देख रही हो तो मुझे कमेंट करके बताना कि चटनी की रेसिपी आपको कैसी लगी। बस ऐसे ही बना लेती हूँ मैं चटनी, तो बनाती हूँ, मतलब बिना चटनी के हमारे यहाँ खाना नहीं होता है, तो चटनी तो होती ही है हमारे घर पे। तो जैसे ही ख़त्म होती है, मैं तीन दिन चलती है हमारी चटनी, मैं इतनी पीस के रखती हूँ कि वो तीन दिन चल जाती है। तो चलिए जल्दी से अपना स्किन केयर रूटीन कर लेती हूँ, night time skin care routine. फिर उसके बाद ये व्लॉग मैं यहीं पे फिनिश कर दूँगी। मिलूँगी अब कल आपको एक और अपने इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ। अब तक के लिए टेक केयर एंड हाँ, गुड नाइट। मैं व्लॉग अपना नाइट टाइम करने के बाद वहीं पे ही फिनिश कर दूँगी। चलिए बाय बाय, गुड नाइट।
तो मैंने सबसे पहले अपने फेस को वॉश कर लिया है और वॉश करने के बाद टॉवल से मैं डैब डैब करके पोंछ दूंगी। और मैं यहाँ पे रात में लगाती हूँ मिस्ट और दिन में लगाती हूँ टोनर। तो ये है रोज़ मिस्ट और गुड वाइब्स का है। मैं इसको अपने फेस पे स्प्रे कर दूंगी, दो से तीन मिनट इसको एब्जॉर्ब होने दूंगी। जब ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा तो फिर मैं आजकल अपने फेस पे लगा रही हूँ जो कि मैंने आपको फ्लैक्स सीड्स का जेल बताया था बनाना, वो अगर आपने उसकी रेसिपी नहीं देखी है तो देखिए, बहुत ही अच्छा जेल है और इससे आपके फेस को टाइटनेस मिलती है। अगर आपकी स्किन लूज़ हो रही है, एंटी रिंकल्स की बहुत अच्छा काम करती है। तो आप लोग ज़रूर इस जेल को बनाइए और अपने घर पे बना करके इसको यूज़ करिए। तो फ्रिज में मैं रख देती हूँ, ठंडा ठंडा लगता है। रात में इसको जब लगाती हूँ और इससे दो से तीन मिनट मसाज कर लेती हूँ अपने फेस में और बहुत ही अच्छा फील होता है, स्किन एकदम स्मूथ हो जाती है। और अपने आई के पास जहाँ पे आपकी स्किन लूज़ जहाँ पे आपको लगे वहाँ वहाँ पे इसको अच्छे से दो से तीन मिनट मसाज करिए। अपनी हल्के हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है बस। फिर इसको करने के बाद मैं अपने फेस में लगाती हूँ लिप बाम, कोई भी जो मेरे पास उस समय अवेलेबल मुझे मिल जाता है, मैं अपने लिप्स को मॉइस्चराइज़ कर लेती हूँ बस। तो इतना प्यार छोटा सा मेरा एक skin night time skin care routine है जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। I hope आपके लिए ये थोड़ा सा हेल्पफुल होगा। हेल्पफुल है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, आप अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही अच्छे अच्छे व्लॉग्स देखने के लिए। चलिए मिलती हूँ आपको कल, तब तक के लिए bye bye, take care and good night.